12 मार्च को दांडी यात्रा आरंभ हुई थी और इसलिए 12 मार्च को हम जानते हैं, याद करते हैं। दांडी यात्रा अर्थात सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी ने अपने 78 भरोसेमंद अनुयायियों के साथ इस यात्रा को शुरू किया था। 12 मार्च से लेकर के 5 अप्रैल तक ये यात्रा चली थी। 6 अप्रैल 1930 को सुबह साढ़े आठ बजे महात्मा गांधी ने दांडी तट, जो कि नवसारी जिला गुजरात में स्थित है, यहाँ पर नमक कानून तोड़ा था, ब्रिटिश नमक कानून को तोड़ा था। इसके साथ ही पूरे देश से आह्वान किया था नमक कानूनों को तोड़ने के साथ ही सविनय अवज्ञा आंदोलन की, अर्थात ब्रिटिश कानूनों की यहाँ पर सविनय अवज्ञा करनी थी। देश भर में विभिन्न तटों पर, विभिन्न प्रांतों में इस आंदोलन को व्यापक समर्थन मिला। महात्मा गांधी ने शुरुआत में कहा था कि महिलाएँ इसमें शामिल नहीं होंगी, केवल पुरुष सत्याग्रही ही भाग लेंगे, लेकिन इसके विपरीत हुआ, महिलाओं ने भी इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और अभी तक के आंदोलनों में सर्वाधिक भागीदारी महिलाओं की इसमें रही। ठीक, तो 6 अप्रैल कहाँ से कहाँ तक यात्रा थी? साबरमती आश्रम से नवसारी दांडी तक। 78 भरोसेमंद अनुयायियों में से सर्वाधिक अनुयायी बारदोली सत्याग्रह जो 1928 में हुआ था उससे संबंधित थे। 390 किलोमीटर की कुल यात्रा थी, 240 मील लगभग। अधिकतर इनमें से जो सत्याग्रही थे इनमें अधिकतर 20 से 30 वर्ष के थे। 6 अप्रैल को किस माध्यम से? वाष्पीकरण के माध्यम से नमक बना करके नमक कानून महात्मा गांधी ने तोड़ा। इसके साथ ही पूरे देश में सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हो गई। 21 मई 1930 को धरसना सत्याग्रह में महात्मा गांधी को शामिल होना था, लेकिन महात्मा गांधी को इसके पहले ही गिरफ्तार कर लिया। धरसना सत्याग्रह जो कि मुंबई, मुंबई में स्थित एक जगह है, कांग्रेस की योजना थी धरसना सत्याग्रह की, नमक कानून तोड़ने की। चूंकि महात्मा गांधी को पहले ही गिरफ्तार कर लिया, इसलिए नेतृत्व किसने किया था इस धरसना सत्याग्रह का? सरोजनी नायडू ने किया था। और नमक मार्च में गिरफ्तार होने वाली ये पहली महिला थी, इनको गिरफ्तार कर लिया गया था। लगभग साठ हजार लोगों को गिरफ्तार किया गया था इस सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान। 1930 में Mahatma Gandhi time person of the year इसी दौरान बने थे, time man of the year बने थे 1930 में। ये फैक्ट है, याद रखिएगा। पूरे विश्व में बहुत ख्याति मिली थी उस समय महात्मा गांधी को, और पूरे विश्व का समर्थन भी मांगा था महात्मा गांधी ने इस आंदोलन में। पेशावर में खान अब्दुल गफ्फार खान खुदाई खिदमतगार संगठन से जो संबंधित थे, इन्होंने नेतृत्व किया था आंदोलन का। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के नेतृत्व में मद्रास में तिरुचिरापल्ली से वेदारण्यम, ध्यान रखिएगा, तक नमक मार्च किया गया था और नमक कानून भंग किया गया था। इनको भी गिरफ्तार कर लिया गया नमक कानून तोड़ते ही।
महिलाओं को हमने जैसा कि बताया महात्मा गांधी ने अनुमति नहीं दी थी, फिर भी अब तक सर्वाधिक महिला भागीदारी किसी भी राष्ट्रीय आंदोलन में रही थी। 13 मार्च 2024 को धूम्रपान निषेध दिवस मनाया गया। दरअसल मार्च के दूसरे बुधवार को ही धूम्रपान निषेध दिवस मनाया जाता है उन्नीस सौ चौरासी से। इस बार मार्च का दूसरा बुधवार 13 मार्च को पड़ा है, इसलिए 13 मार्च 2024 को धूम्रपान निषेध दिवस है। हरियाणा विधानसभा सीट है 90, याद रखिएगा। विधानसभा सीट, लोकसभा सीट, राज्यसभा सीट, ये राज्यों का आपको केंद्र शासित प्रदेशों का याद रखना है। तो एक घटनाक्रम हुआ महत्वपूर्ण, मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का इस्तीफा हो गया। वहां पर लंबे समय चल चले आ रहे बीजेपी जेजेपी गठबंधन में टूट पड़ गई। इसके बाद नया चीफ मिनिस्टर किसे बनाया गया है? नायब सिंह सैनी को। तो बीजेपी की सरकार है, नायब सिंह सैनी को नया मुख्यमंत्री बनाया गया है वहां का। वन स्टेशन वन प्रोडक्ट योजना रेल मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई योजना है। महत्वपूर्ण प्रावधान है कि एक हजार रुपए जमा करने पर पंद्रह दिनों के लिए कोई अपना अस्थायी स्टॉल या कियोस्क लगा सकता है रेलवे स्टेशन पर। इसका डिजाइन राष्ट्रीय डिजाइन संस्थान अहमदाबाद के द्वारा किया गया है। इसके द्वारा इसका नेतृत्व किया जा रहा है इसके डिजाइन का, योजना के। हाल ही में प्रधानमंत्री modi के द्वारा दक्षिणी railway के लिए इसका उद्घाटन किया गया। सभी स्टेशनों पे लगभग कियोस्क का उद्घाटन किया गया। इसके लिए अभी हाल ही में चर्चा में रहा ये। भारत में गोल्डन लंगूर सर्वेक्षण हाल ही में आयोजित किया गया। गोल्डन लंगूर भारत में असम के कुछ क्षेत्र में, जो पश्चिमी क्षेत्र है वहां, और जो बॉर्डर है, सीमा है, भूटान सीमा के आसपास ब्लैक माउंटेन्स की तलहटी में मुख्यतः पाए जाते हैं। आईयूसीएन की लुप्तप्राय की श्रेणी में इनको रखा गया है। कुल सात हजार तीन सौ छियानवे गोल्डन लंगूर अनुमानित रूप से सर्वेक्षित किए गए। मिशन दिव्यास्त्र क्या है? तो M I R V, multiple independently targetable re entry vehicle तकनीक के साथ स्वदेशी रूप से विकसित, जिसका डीआरडीओ ने निर्माण किया है। अग्नि फाइव मिसाइल का सफल प्रक्षेपण डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप, जो कि व्हीलर द्वीप उड़ीसा में स्थित है, उसका अब नाम डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप हो गया है। यहां से सफलतापूर्वक परीक्षण इस मिसाइल का किया गया। फ्रेंच ओपन बैडमिंटन 2024 सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने दूसरी बार युगल खिताब बैडमिंटन टूर्नामेंट का जीत लिया। नमस्ते योजना क्या है? National action for mechanised sanitation ecosystem, Namaste. ये योजना है सैनिटेशन के लिए, साफ सफाई के लिए। किसकी है? सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्रालय व आवास व शहरी मामलों के मंत्रालय की संयुक्त योजना है, जिसे शुरू किया गया है हाल ही में।
छियानवेवां ऑस्कर पुरस्कार 2024, इसमें महत्वपूर्ण बात रही कि ओपनहाइमर फिल्म को सर्वाधिक सात पुरस्कार प्राप्त हुए। Best film Oppenheimer, best director का अवार्ड क्रिस्टोफर नोलन जो कि ओपनहाइमर के ही निर्देशक हैं, इनको मिला। बेस्ट एक्टर का अवार्ड सीलियन मर्फी को, ओपनहाइमर के ही ये अभिनेता थे, मुख्य अभिनेता थे। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड एमा स्टोन को मिला पुअर थिंग्स मूवी के लिए। बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड 20 डेज इन मारीपोल को मिला। बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म का award the zone the zone of interest, ठीक है, बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म का अवार्ड किसे मिला? The zone of interest movie को। नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019, महत्वपूर्ण डेट्स याद रखिएगा। लोकसभा से यह 10 दिसंबर 2019 को पारित हुआ था, राज्यसभा से 11 दिसंबर 2019 को पारित हुआ था। अधिनियमित कब हुआ था? अधिनियम अधिनियम कब बनता है? कोई भी विधेयक जब पारित होता है संसद से, तो जब राष्ट्रपति के हस्ताक्षर हो जाते हैं तो उसको अधिनियम संख्या दी जाती है। अर्थात उस वर्ष में जैसे पहला विधेयक पर जैसे 10 विधेयक पारित हुए संसद से, तो राष्ट्रपति इस वर्ष जैसे 2024 में जिसे पहली बार हस्ताक्षर करेगा वो अधिनियम संख्या वन बन जाएगा। दूसरे दूसरा हस्ताक्षर करेगा वो अधिनियम संख्या दो बन जाएगा। इस तरीके से अधिनियम बन जाता है जब कोई संसद से पारित विधेयक जाता है राष्ट्रपति के पास। तो तो राष्ट्र राष्ट्रपति का हस्ताक्षर कब हुआ या अधिनियमित कब हुआ? 12 दिसंबर 2019 को। कब लागू हुआ? तो 11 मार्च 2024 को, परसों ये लागू हो गया। इसमें महत्वपूर्ण जो प्रावधान है, 31 दिसंबर 2014 ये कट ऑफ डेट है। इसके पहले तीन देशों पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से प्रताड़ित, धार्मिक रूप से प्रताड़ित अल्पसंख्यक, छह अल्पसंख्यक इसमें शामिल हैं, हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, ईसाई। ये कहां पर अल्पसंख्यक है? भारत में नहीं, इन देशों में अल्पसंख्यक हैं और वहां धार्मिक रूप से प्रताड़ित किए गए और भारत में शरणार्थी के रूप में रह रहे हैं। इनको नागरिकता देने का प्रावधान है। पिछले एक वर्ष से भारत में रहना जरूरी है, साथ ही पिछले चौदह वर्षों में पांच वर्ष, जो कि पहले ग्यारह वर्ष था, पांच वर्ष न्यूनतम भारत में रहना जरूरी है। इसके अलावा छठी अनुसूची तथा इनर परमिट वाले जो क्षेत्र हैं, खासकर पूर्वोत्तर क्षेत्र के, इसमें शामिल नहीं है। नोट करने वाली बात है कि अन्य लोगों को नागरिकता जो है, चाहे वो किसी भी धर्म से हो, पहले से चले आ रहे नियमों के तहत मिलती रहेगी, जैसे अदनान सामी को मिली। राजकुमार विश्वकर्मा पूर्व डीजीपी उत्तर प्रदेश के थे, कार्यवाहक डीजीपी थे उत्तर प्रदेश के 2023 में। उत्तर प्रदेश के नए मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं। इन्होंने एक महत्वपूर्ण व्यक्ति जो आप लोगों के मध्य चर्चा में रहते हैं, उनका पत्ता काट दिया। साथ ही 10 अन्य सदस्य भी नियुक्त हुए, कुल 11 सदस्यों की नियुक्ति की अधिसूचना सरकार ने जारी कर दी है। राजकुमार विश्वकर्मा।
आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।